हेलो फ्रेंड्स, तो आज मैं आप सभी के लिए एक ऐसी रेसिपी लेकर आई हूँ जो बनाना बहुत ही सिंपल है और इसे देखकर खाकर सभी के मुंह में पानी आने वाली है। बहुत ही टेस्टी मिठाई बनाने वाली है और ये बनाना बहुत ही सिंपल है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ मैंने गैस पे एक कढ़ाई रखा है। अब इसमें हम थोड़ा सा पानी डालेंगे और अब इसमें हम दूध डालेंगे। तो मैंने यहाँ एक लीटर दूध लिया है। तो इस दूध की हमें रबड़ी बनानी है। तो सारे दूध को हम इसमें डाल देंगे। अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लग रही है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करके सब्सक्राइब कीजिएगा। तो इसे हमें कुक करना है जब तक ये अपनी क्वांटिटी से एक चौथाई ना रह जाए। इसकी रबड़ी हमें बनानी है। ये देखिए दूध में उबाल आना स्टार्ट हो गया है। तो इसे हम इसी तरीके से बीच-बीच में चलाते रहेंगे। ये मिठाई खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। अब बनाना बहुत ही सिंपल है, बस हमें इसके लिए दूध की ही ज़रूरत है, उसी से बन जाएगी ये। दूध जब तक बॉईल हो रहा है तब तक ये देखिए मैंने ये घर में ही छेना निकाला हुआ है, घर में ही बनाया हुआ छेना है ये। आप इसकी जगह पनीर भी ले सकते हैं जो आपके पास अवेलेबल हो। तब इसे हम बिल्कुल बारीक तोड़ लेंगे इस तरीके से, बिल्कुल बारीक हमें कर लेना है इसे। तो ये देखिए मैंने इसे बिल्कुल बारीक कर लिया है। अब इसमें हम थोड़ी सी दो से तीन चम्मच घर की फ्रेश मलाई डालेंगे। इसे डालने से इसमें टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है और इसका टेक्सचर भी है, जब मिठाई हम बनाते हैं तो बहुत ही बढ़िया टेक्सचर आता है मिठाई में। तो आप इसे ज़रूर डालें, ये बहुत ही अच्छी लगती है इसमें मलाई डालने से। अब इन सारी चीज़ों को हम हाथों से अच्छे से मैश कर लेंगे इस तरीके से। आप एक बार इस मिठाई को ज़रूर ट्राई करें। ये बनाना भी बहुत सिंपल है लेकिन खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगती है, बहुत ही सबको बहुत पसंद आएगी ये। ये देखिए ये बिल्कुल सॉफ्ट हो चुका है। अब दूध भी यहाँ बॉईल हो रहा है, थोड़ा-थोड़ा ये कम होना स्टार्ट हो गया है। तो अब इसे हमें और पकाना है जब तक ये बिल्कुल गाढ़ा ना हो जाए। तो इसे हम कंटिन्यू पकाते रहेंगे और बीच-बीच में इस तरीके से चलाते रहेंगे, बीच-बीच में हम चलाते रहेंगे इसे। अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करके सब्सक्राइब कीजिएगा, अपने फैमिली एंड फ्रेंड में शेयर कीजिएगा। अब इसमें हम थोड़े से हरी इलायची कूट कर डाल देंगे फ्लेवर के लिए। और अभी इसे हमें और, और कुक करना है और गाढ़ा करना है इसे। जब ये रबड़ी के फॉर्म में आ जाएगी ये देखिए, ये दूध अब गाढ़ा हो चुका है। तो अभी थोड़ा सा इसे और हम पका लेंगे। इसे कंटिन्यू चलाते रहें। अब इस टाइम पे इसमें हम चीनी डालेंगे। चीनी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा रख सकते हैं, लेकिन इसमें हल्का कम चीनी ही ज़्यादा अच्छा लगता है। इसके जगह आप गुड़ का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, मिश्री का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, जो आपको पसंद हो वो आप डाल सकते हैं। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और थोड़ा गाढ़ा कर लेंगे इसे। तो ये देखिए, दूध अब गाढ़ा हो चुका है। तो अब हमने जो पनीर छेना को मैश करके रखा था, इसे हम सारे इसमें डाल देंगे। और अब इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे रबड़ी में। बिल्कुल अच्छे से मिक्स कर लेना है हमें इसे, ताकि इसमें कोई लम्स ना रहे। धीरे धीरे चलाते हुए इस मिठाई का टेस्ट बहुत ही अच्छा लगता है, खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। आप एक एक बार इसे ट्राई करके देखें, बहुत ही टेस्टी बनती है ये मिठाई। तो इस तरीके से हमें चलाने लगा। देखिए, ये अब अच्छे से मिक्स हो चुका है और ये इसमें बिल्कुल भी अब कोई लम्स नहीं है। तभी इसे हम पाँच से सात मिनट के लिए अच्छे से पकाएंगे लो मीडियम फ्लेम पे। अब देखिए, जैसे जैसे ये कुक होना स्टार्ट होगा, इसमें थोड़े थोड़े छींटे से आने लगेंगे, तो हमें थोड़ा ध्यान रखना है और इसे हमें और गाढ़ा कर लेना है। इसे कंटिन्यू चलाते रहें, वरना नीचे लग जाएगी। बिल्कुल ये सफ़ेद सफ़ेद लड्डू बनकर तैयार होती है, जिसे malai laddu बोलते हैं। ये malai laddu बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होती है। तो ये देखिए, ये गाढ़ा हो चुका है। तब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इसे ठंडा कर लेंगे। तो ये देखिए, ये मिठाई अब ये जो मिक्सचर है बिल्कुल ठंडा हो चुका है। तब हम एक स्पून की हेल्प से इसे लेकर इसके गोल गोल लड्डू बना लेंगे। ये देखिए, बहुत ही ईजिली ये लड्डू बन कर तैयार हो जाती है। तो इसी तरीके से हमें सारे लड्डू बना लेने हैं। बहुत ही सिंपल है और इसमें ख़राब होने की कोई बात ही नहीं है, बिल्कुल परफेक्ट बनकर तैयार होती है। तो इसी तरीके से हमें सारे लड्डू बना लेने हैं।
आप इसे चाहें तो कोई भी शेप में बना सकते हैं, बर्फ़ी भी बना सकते हैं। तो मैंने इसे लड्डू बनाया है। अब यहाँ मैंने केसर के धागे को गर्म दूध में भिगो कर रखा था, तब इसके ऊपर हम इसे लगाएंगे जिससे ये देखने में और भी खूबसूरत लगे। आप चाहे तो जिस भी तरीके से इसे डेकोरेट कर सकते हैं। तब इसे हम इस तरीके से सारे लड्डू पर लगा देंगे। तो यहाँ मैंने सारे पे लगा दिए हैं और ये हमारा टेस्टी सा मिठाई बनकर तैयार है। तो आप भी इसे ज़रूर ट्राई करें।